एंकर रोमाना शर्मा का प्रश्न है, can we change destiny? Destiny होती है या हमारे कर्म ही हैं? एस्ट्रोलॉजर बोलते हैं कि बोलते हैं एक्स नहीं हो सकता है, एच हुआ। खैर आपका प्रश्न मैं समझ रहा हूँ कि डेस्टिनी से रिलेटेड है कि डेस्टिनी को आप बदल सकते हैं कि नहीं बदल सकते। जिन जब आप जन्म लेते हैं, जिन परिस्थितियों में जब आप जन्म लेते हैं, जिस परिवार में आपका जन्म होता है, तो कॉन्शियसली अनकॉन्शियसली जो है आपने वो परिवार चुना है, आपने वो सिचुएशन चूज करी है। आपके खास एक पैटर्न के कारण जो है, आपके खास आपके होने के कारण जो है, आपका जन्म जो है एक ऐसे परिवार में हुआ और अब उस परिवार के अंदर जो है आपकी उसके जो प्रभाव है वो आपकी लाइफ में पड़ते हैं। कुछ ऐसा समझो कि तुम्हारा जन्म ही इसलिए हुआ उस परिवार में क्योंकि तुम तुम ऐसे व्यक्ति हो कि तुम्हारा जन्म वहीं उसी परिवार में होना था। तो बहुत बार हम अपने परिवार को कोसते हैं, अपने माँ-बाप को कोसते हैं, अपनी लाइफ की सिचुएशन को कोसते हैं कि मेरी लाइफ, मेरी किस्मत जो है ख़राब है सिर्फ इन चीज़ों के कारण। लेकिन मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि जितनी जल्दी आपको दिख सके, जितनी जल्दी आपको समझ आ सके कि आपकी लाइफ की सिचुएशन जो है वो जाने अनजाने जो है वो आपने ही क्रिएट करी है। जिसका ये मतलब हुआ कि जाने अनजाने जो है आपने अपनी डेस्टिनी जो है खुद लिखी है, किसी और ने नहीं लिखी। तो जब डेस्टिनी जब हमने खुद लिखी है तो फिर उस डेस्टिनी को हम बदल भी सकते हैं। अब मैटर ये करता है कि जब हम किसी ऐसे जब हम किसी परिवार में पैदा होते हैं तो हमारे को वही सेट ऑफ कंडीशनिंग्स हमें जो है दी जाती है, हमें वही आदतें जो हैं हमारे अंदर होती हैं जो कहीं ना कहीं जो है हम पीछे से प्रारब्ध से अपने लेके आ रहे हैं, जो हम अपने पास्ट लाइफ से लेके आ रहे हैं। और वही जब हम मृत्यु में जब हम प्रवेश करते हैं तो मृत्यु में जब हम जो हम जैसे आखिरी स्थिति में होते हैं, जो मरते वक्त जो हमारे अंदर जो भाव होता है, मरते वक्त जो हमारे भीतर जो है जिस तरह की हम प्रवृत्तियां हमारे अंदर होती हैं, वही प्रवृत्तियों के कारण जो है हमारा जन्म जो है आगे उस परिवार में हो जाता है जिस तरह के हम व्यक्ति हैं। तो तो फॉर एग्जाम्पल अगर आप जो है किसी ऐसे परिवार में पैदा हुए हैं जहाँ पे जो है जो परिवार कुछ ऐसा है कि जो एक एक बिजनेस परिवार फॉर एग्जाम्पल कि कि फादर जो है बिजनेस में इन्वॉल्व है, तो फादर बिजनेस में इन्वॉल्व होने के कारण जो है आपके अंदर भी एक रुझान होगा कि आप भी बिजनेस करें। अब ये कंडीशनिंग जो है आपको लग रहा है कि आपको आपके फादर से आ रही है, लेकिन और भी गहरा जाओगे तो देखा देखोगे पता चलेगा कि ये कंडीशनिंग जो है मेरी खुद की है कि इस तरह का मैं व्यक्ति हूँ। तो जब हम एक इस चीज़ को जब हम स्वीकार कर लेते हैं रोमाना, तो होता यह है कि हमें फिर हम जो है दूसरे को ब्लेम करना बंद कर देते हैं। फिर हम ये कहना बंद कर देते हैं कि हमारी डेस्टिनी जो है खराब है या अच्छी है, जिसका ये अर्थ हुआ कि हम अपनी डेस्टिनी को वैसा क्रिएट कर सकते हैं जैसा हम चाहते हैं। एक बारी जो है हम अपनी लाइफ की फुल रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना शुरू कर देते हैं कि अगर हम अभी इस स्टेट में अगर अच्छी, अगर मैं सुखी हूँ या दुखी हूँ, अगर मैं इसको पूरी तरह से स्वीकार करता हूँ इस स्टेट को, तो बहुत नेचुरली जो है हम अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है अपने हाथ में ले रहे हैं। और एक बारी जो है वो रिस्पॉन्सिबिलिटी अपने हाथ में आ जाती है, फिर हमें किसी एस्ट्रोलॉजर के पास जाने की ज़रूरत नहीं है, फिर हमें किसी के किसी से ये पूछने की ज़रूरत नहीं है कि मेरी डेस्टिनी में वो होगा या नहीं होगा, क्योंकि एस्ट्रोलॉजर सिंपली जो है सिर्फ सोए हुए व्यक्तियों के बारे में ही बोल सकता है। सोए हुए व्यक्ति कौन है? जो आंख बंद करके अपना जीवन जी रहे हैं, जो कहते हैं कि भाई डेस्टिनी में जो लिखा है वही तो होगा। तो जब डेस्टिनी में जो लिखा है वही होगा तो फिर वो आंख बंद करके सो जाते हैं, वो कहते हैं फिर ठीक है, जब मेरे जीवन में सुख आएगा तो सुख आएगा, जब मेरे जीवन में दुख आएगा तो दुख आएगा, फिर तुम तो कुछ कर ही नहीं सकते। तो जब हम स्पिरिचुअल प्रोसेस की बात करते हैं, हम एक जिम्मेवारी जो है अपने हाथ में ले रहे हैं, हम अपनी डेस्टिनी को जो है अपने हाथ में ले रहे हैं, हम अपनी लाइफ का कंट्रोल अपने हाथ में ले रहे हैं, जिसका ये अर्थ हुआ कि अब अपने लाइफ में जो भी हम क्रिएट करना चाहते हैं वो हम क्रिएट कर सकते हैं। सुख हो दुख हो, अब मैं किसी को ब्लेम नहीं करूंगा कि मेरे जीवन में ये घटना घटी तो इस व्यक्ति के कारण घटी, नहीं, मेरे जीवन में जो भी घटना घटी वो मेरे कारण घटी। मैं इसका पूरा पूर्ण स्वीकार जो है इसको करता हूँ, इसकी पूरी की पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है मैं लेता हूँ।
फिर जिसका ये अर्थ हुआ कि कि हम फिर अपने जन्मों को भी कंट्रोल कर सकते हैं कि अगला जन्म कैसा होगा उसको भी हम देख सकते हैं। हमारे को इतनी शक्तियां मिली हुई हैं, हम सुपरमैन से कम नहीं हैं। हमारे अंदर हमारा होना जो है, जो एक ह्यूमन होना है, वो एक तरह से सुपर ह्यूमन होना है। लेकिन हम ऑलमोस्ट जो है अपनी लाइफ को जो है बहुत निम्न तल पे जीते हैं, बहुत ही लिमिटेड होके जीते हैं। एक बार ये समझ में आ जाए कि हमारा होना जो है कितना कितना पावरफुल है। जब हम भगवान बुद्ध की, कृष्ण की और इन गुरुओं की बात करते हैं तो हमें लगता है कि ये तो अवतार है, ये स्पेशल लोग हैं। लेकिन ये स्पेशल लोग हमारे जैसे ही थे ना। आज की डेट में अगर वो अगर वो किसी ने जो है बुद्धत्व को जो है पा लिया है, तो ये वो लोग हैं जिन्होंने अपने जीवन को जो है, अपने जीवन की डेस्टिनी को जो है अपने हाथ में ले लिया। और यही इंपॉर्टेंट है कि जब तक कि हम अपनी लाइफ की जिम्मेवारी को पूरी तरह से अपने हाथ में नहीं लेते, तब तक जो है हम एक बहुत मैकेनिकल लाइफ जीते हैं। तब तक जो है हमारी लाइफ कुछ ऐसी होती है कि जैसे कि कि हवा आएगी, उड़ा के ले जाएगी पत्ता तो ठीक है, नहीं उड़ाएंगे तो ठीक है। लेकिन जब हम जैसे ही हमने अपनी लाइफ की रिस्पॉन्सिबिलिटी ली, हम अपनी लाइफ की डेस्टिनी, हम अपनी लाइफ को जो चाहते हैं वो डायरेक्शन दे सकते हैं। इसलिए एस्ट्रोलॉजर जो है वो बात अगर बोल रहे हैं, वो सिंपली बात बोल रहे हैं, उन लोगों की बात बोल रहे हैं कि जो बहुत ही मैकेनिकल वे से अपनी लाइफ को जीते हैं। लेकिन जैसे जैसे हम जागना शुरू करते हैं तो हमारी लाइफ मैकेनिकल के बजाय स्पॉन्टेनियस होनी शुरू हो जाती है। और जितनी लाइफ स्पॉन्टेनियस हो जाती है उतना दूसरों की प्रेडिक्शन काम करना बंद कर देती है। सारी प्रेडिक्शन फेल हो जाती है, क्योंकि जिसका ये अर्थ हुआ कि हम अपनी लाइफ को फिर वैसे क्रिएट कर पाते हैं जैसे कि हम क्रिएट करना चाहते हैं। ठीक है, तो इस चीज़ को समझो रोमाना कि अपनी डेस्टिनी को अपने हाथ में लेना है, अप ये कंट्रोल जो है, इस ऊर्जा को जो है अपने हाथ में लेना है, जो तुम्हारे जीवन की ऊर्जा है। इस जीवन की ऊर्जा जब तुम्हारे हाथ में आ जाती है, फिर तुम अपनी लाइफ में वो सब कुछ क्रिएट कर सकते हो, वो सब कुछ मैनिफेस्ट कर सकते हो, अपनी लाइफ को वैसे बना सकते हो जैसा तुम चाहती हो।